नमस्कार मित्रों, मैं engineer Sunil Kumar AK education की यूट्यूब चैनल पर आप सभी लोगों का स्वागत एवं अभिनंदन करता हूं। आप सभी लोग जल्दी से जल्दी लाइव आ जाइए और हम लोग सेशन को प्रारंभ करते हैं मेरे प्यारे भाइयों। कि आज हम लोग जैसा कि थंबनेल में दिख रहा होगा बजट एवं राजकोषीय नीति, तो राजकोषीय नीति के तहत आज हम लोग कुछ प्रश्नों को लेकर आए हैं। इन श्रृंखला को कंटिन्यू करेंगे साथियों। चलिए पहले प्रश्न की ओर हम लोग आगे बढ़ते हैं। पहला प्रश्न, आज का जो पहला प्रश्न है, भारतीय अर्थव्यवस्था। भारतीय अर्थव्यवस्था के संदर्भ में राजकोषीय नीति के स्तरों में शामिल है। राजकोषीय नीति के स्तरों में शामिल है ब्याज दर का निर्धारण, सार्वजनिक ऋण, करारोपण, S L R, S L R का निर्धारण। ठीक है, अब बात किया जाए राजकोषीय नीति। अब प्रश्न ये उठा कि जो राजकोषीय नीति है, ठीक है, तो राजकोषीय नीति, तो देखेंगे राजकोषीय नीति, फिस्कल पॉलिसी, राजकोषीय नीति, फिस्कल पॉलिसी, राजकोषीय नीति अगर बात किया जाए, फिस्कल पॉलिसी जो है, ठीक है, तो फिस्कल पॉलिसी बात किया जाए, राजकोषीय नीति का संबंध जो है राज सरकार के राजकोष से है। तो राजकोषीय, राजकोषीय, राजकोषीय नीति का संबंध, संबंध सरकार के कोष से है, सरकार के कोष से है। किससे बेटा? सरकार के कोष से है। जो किससे है ये याद रखिएगा, ये किससे? सरकार के कोष से, जो सार्वजनिक आय व्यय, जो सार्वजनिक, सार्वजनिक आय व्यय तथा ऋण, किसकी बात किया जा रहा है बेटा? जो सार्वजनिक आय व्यय है, सार्वजनिक आय व्यय और ऋण की बात की जा रही है, संबंधी आगामी ऋण संबंधी आगामी ऋण संबंधी आगामी कार्यक्रमों में प्रयुक्त होता है, आगामी कार्यक्रमों में प्रयुक्त होता है, आगे आगामी कार्यक्रमों में प्रयुक्त होता है। तो कहने का तात्पर्य है कि राजकोषीय नीति का संबंध सरकार के कोष से, खजाना से है। इसको आम बोलचाल का भाषा में अगर मैं बात करूं क्या बोलेंगे, ये सरकार का क्या है बेटा, खजाना है। ये सरकार का खजाना है जो सार्वजनिक आय व्यय तथा ऋण संबंधी आगामी कार्यक्रमों में प्रयुक्त होता है। तो अगर बात किया जाए तो राजकोषीय नीति के तीन घटक हैं। तो राजकोषीय नीति के अगर हम बात करें तो राजकोषीय नीति के राजकोषीय नीति के तीन घटक हैं। कितने घटक हैं बेटा? तीन घटक होते हैं। तो राजकोषीय नीति के तीन घटक होते हैं। राजकोषीय नीति के तीन घटक हैं। यहां पर अगर मैं बात करूं तो सार्वजनिक आय, यहां पर क्या है बेटा, सार्वजनिक आय या प्राप्तियों की अगर मैं बात करूंगा तो सार्वजनिक आय या प्राप्तियां, तो पब्लिक इनकम या रिसिप्ट्स की बात होगी, ठीक है, पब्लिक इनकम या रिसिप्ट्स की बात होगी, ठीक है। और मैं बात करूं या इसी को और हम क्या बोलेंगे बेटा, या सरकारी प्राप्तियां, या क्या बोलेंगे बेटा, सरकारी प्राप्तियां। ध्यान से देखिएगा, एक एक चीजें आपको समझ में आएगा। सरकारी प्राप्तियां या यहां पर बात करेंगे, और दूसरा जो घटक है उसे सरकारी व्यय, सरकारी व्यय। तीसरा जो है उसे सार्वजनिक ऋण, ये सार्वजनिक ऋण, ये फिस्कल पॉलिसी के तीन क्या है बेटा, घटक है। पहले घटक के अगर रूप में बात करें तो आपका क्या है, सरकारी आय है। सरकार की जो आय है, सरकारी आय या प्राप्तियां, सरकारी आय या प्राप्तियां। दूसरा अगर मैं बात करूं जो घटक है वह है सरकारी व्यय, सरकारी व्यय। तीसरा जो है वह सार्वजनिक ऋण, वह क्या है? सार्वजनिक ऋण। ये तीन घटक होते हैं। अब बात किया जाए सार्वजनिक प्राप्तियां का बात किया, अब सार्वजनिक आय जो है या सरकारी आय का तात्पर्य क्या होता है बेटा, ध्यान समझिएगा। सरकारी आय का आशय, सरकारी आय या प्राप्तियों का आशय क्या होता बेटा? प्राप्तियों का आशय, प्राप्तियों का आशय सरकार के राजस्व, क्या बेटा, ये सरकार के द्वारा जो राजस्व प्राप्त होता है, ठीक है, तो सरकार के प्राप्त होने वाले राजस्व है, सरकार के प्राप्त होने वाले, प्राप्त होने वाले राजस्व है। सरकार को जो राजस्व प्राप्त होता है, सरकार को जो राजस्व प्राप्त होता है तो उसमें क्या शामिल होता है बेटा? तो उससे बोलते हैं सरकारी आय। तो सरकारी आय का जो तात्पर्य है आशय सरकार के प्राप्त होने वाले राजस्व है। सरकार को जो इनकम प्राप्त होता है, जो रेवेन्यू जनरेट होता है, सरकार की जो रेवेन्यू जनरेट होता है, रेवेन्यू, अब जो रेवेन्यू प्राप्त होता है वह क्या है? सरकार की आय। अब रेवेन्यू जनरेट जो है सरकार की आय की अगर मैं बात करूं तो सरकार की यहां पर जो आय प्राप्त होता है, अगर मैं बात करूं तो वह दो प्रकार की आय, तो राजस्व प्राप्तियां, पूंजीगत प्राप्तियां। यहां से अगर मैं बात करूं तो जो राजस्व प्राप्तियां हैं, ठीक है, तो यहां मुख्य रूप से जो सरकार की राजस्व प्राप्तियां होती हैं उसको शामिल किया जाता है। तो राजस्व प्राप्तियां, तो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर की मैं बात कर रहा हूं, तो रेवेन्यू रिसिप्ट्स की मैं बात कर रहा हूं, ठीक है, रिसिप्ट्स की बात किया जा रहा। अब जैसे बात किया जाए तो राजस्व जो प्राप्त हो रहा है वह टैक्स के माध्यम से अगर बात किया जा रहा, तो अगर मैं बात करूं जो सरकार के द्वारा कर लगाया जाता है, कर आरोपित किया जाता है, उससे सरकार को जो राजस्व प्राप्त होता है, उससे सरकार को जो राजस्व प्राप्त होता है। अब मैं बात करूंगा जो गैर कर गैर कर राजस्व प्राप्तियों की अगर मैं बात करूं तो यहां पर एक एक चीजें देखा जाएगा, तो यहां पर बेटा एक एक चीजें देखी जाएगी, यहां पर एक एक चीजें पर हम लोग चर्चा करने वाले हैं, ठीक है। तो मौद्रिक नीति के तहत ये बात किया जाए। अब बात किया जाए सरकारी व्यय का अर्थ सरकार द्वारा किए जाने वाले खर्च। तो सरकारी व्यय का तात्पर्य क्या होता है बेटा? सरकारी व्यय का तात्पर्य, व्यय का तात्पर्य सरकार द्वारा, किसके द्वारा बेटा? सरकार द्वारा व्यय किए जाने वाले, व्यय किए जाने वाले धन से है, व्यय किए जाने वाले धन से, ठीक है। तो व्यय किए जाने वाले धन से है, ठीक है। अब बात किया जाए सार्वजनिक ऋण का, अर्थात अगर सार्वजनिक ऋण का क्या तात्पर्य होता है? सार्वजनिक ऋण का, सार्वजनिक ऋण का, ठीक है। तो सार्वजनिक ऋण का तात्पर्य होता है सरकार, सरकार जो अपनी आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए सरकार द्वारा अपनी, सरकार द्वारा अपनी आवश्यकताओं को, अपनी आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए, सरकार को अपनी आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए क्या करना पड़ता है बेटा? ऋण लेना पड़ता है। घरेलू तथा पूरा करने के लिए घरेलू तथा विदेशी व्यापार से, विदेशी बाजार से लिया गया ऋण, लिया गया ऋण क्या कहलाता है? सार्वजनिक ऋण कहलाता है। तो सरकार द्वारा अपनी आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए घरेलू या विदेशी बाजार से जो सरकार के द्वारा ऋण लिया जाता तो उससे हम सार्वजनिक ऋण कहते हैं। अब आते हैं सरकारी, सरकारी अगर मैं बात करूं तो राजकोषीय नीति के तहत, राजकोषीय नीति किसके द्वारा बनाया जाता है बेटा? राजकोषीय नीति जो है सरकार के द्वारा बनाया जाता है, सरकार के द्वारा बनाया जाता है। राजकोषीय नीति जो है सरकार द्वारा बनाया जाता है।
सरकार द्वारा बनाया जाता है। तो राजकोषीय नीति किसके द्वारा बनाया जाता है बेटा? सरकार के द्वारा बनाया जाता है। इसमें अगर बात किया जाए करारोपण की बात किया जाए तो करारोपण के माध्यम से राजस्व की प्राप्ति, राजस्व प्राप्ति की बात करता है। तो राजस्व प्राप्ति के लिए करारोपण में वृद्धि और कमी किया जाता है। दूसरा है बात किया जाए सार्वजनिक ऋण, तो सार्वजनिक ऋण की बात किया जा रहा है, सार्वजनिक ऋण तो ये किसके अंतर्गत आते हैं बेटा? आपके राजकोषीय नीति के अंतर्गत आते हैं। जबकि मौद्रिक नीति अगर मैं बात करूं तो मौद्रिक नीति के द्वारा, मौद्रिक नीति, मौद्रिक नीति किसके द्वारा बनाया जाता है बेटा? मौद्रिक नीति जो है आरबीआई द्वारा बनाया जाता है। आरबीआई द्वारा, किसके द्वारा मेरे भाई? आरबीआई के द्वारा जो है मौद्रिक नीति बनाया जाता है। और मौद्रिक नीति के तहत जो है आरबीआई मुद्रा की तरलता को नियंत्रित करता है। तो मुद्रा की तरलता को नियंत्रित करता है, मुद्रा की आपूर्ति या तरलता को नियंत्रित करता है। ठीक है, मुद्रा की आपूर्ति या तरलता को क्या करता है? नियंत्रित करता है। इसके माध्यम से विभिन्न उपकरणों का, इंस्ट्रूमेंट का प्रयोग करता है। विभिन्न इंस्ट्रूमेंट का क्या करता है बेटा? उपकरणों के माध्यम से, विभिन्न उपकरणों के माध्यम से जो मुद्रा की तरलता को नियंत्रित करता है, अर्थात वृद्धि या कमी करता है। तो यहां पर बात किया जाए तो वह कौन कौन से, तो वह देखेंगे मेरे भाई, वह है ब्याज दर का निर्धारण, ब्याज दर में वृद्धि या कमी, वृद्धि या कमी। तो ब्याज दर में वृद्धि या कमी मैं पहली बात करूं। दूसरा अगर बात किया जाए S L R C R R में वृद्धि या कमी, वृद्धि या कमी, repo rate, reverse repo rate में वृद्धि या कमी, वृद्धि या कमी। अन्य और इंस्ट्रूमेंट है जिसके माध्यम से आरबीआई जो है मुद्रा की तरलता अर्थात मुद्रा की आपूर्ति को नियंत्रित या वृद्धि करता, ठीक है। तो यहां पर देखेंगे ब्याज का निर्धारण आरबीआई के द्वारा किया जा रहा है, कर एसएलआर का निर्धारण आरबीआई के द्वारा किया, अर्थात मौद्रिक नीति के तहत जो है, सार्वजनिक ऋण और करारोपण जो है यह सरकार के द्वारा नियंत्रित किया जाता। तो राइट उत्तर दो तीन, तो राइट उत्तर आपका क्या हो गया बेटा? बी आपका राइट उत्तर। तो बी आपका क्या हो गया? राइट उत्तर। आगे आते हैं, देखते हैं अगले प्रश्न पर।
भारतीय कर प्रणाली में आयकर एक निश्चित अनुपात तक बढ़ता है, उसके पश्चात स्थिर हो जाता है। उसके पश्चात क्या हो जाता है मेरे भाई? स्थिर हो जाता है। इस प्रकार की कर प्रणाली कही जाएगी अवक्रमिक, प्रगतिशील, प्रगामी, आनुपातिक। ठीक है, यहां पर बात किया जाए प्रोपोर्शनल, प्रतिगामी, रिग्रेसिव, रिग्रेसिव, प्रोग्रेसिव, प्रोग्रेसिव, डिग्रेसिव, डिग्रेसिव। अब बात किया जाए प्रत्यक्ष कर और इन प्रत्यक्ष कर। अगर बात किया जाए प्रत्यक्ष कर के बारे में, प्रत्यक्ष कर के बारे में अगर बात किया जाए, प्रत्यक्ष कर, प्रत्यक्ष कर, डायरेक्ट टैक्स की अगर मैं बात करूं बेटा, डायरेक्ट टैक्स, और डायरेक्ट टैक्स अगर थोड़ा सा समझते हैं, जिस व्यक्ति पर लगाया जाता है उसी व्यक्ति से क्या होता है बेटा, वसूला जाता है। तो जिस व्यक्ति पर लगाया जाता है उसी व्यक्ति से क्या होता है मेरे भाई, वसूला जाता है। तो उसी व्यक्ति से वसूला जाता है, ये हमारा क्या होता है, डायरेक्ट टैक्स। तो जिस व्यक्ति पर लगाया जाता है, जिस व्यक्ति पर लगाया जाता है, जिस व्यक्ति पर लगाया जाता है, जी हाँ, जिस व्यक्ति पर लगाया जाता है उसी व्यक्ति से, उसी व्यक्ति या संस्था द्वारा, उसी व्यक्ति या संस्था द्वारा वसूला जाता है। जिस व्यक्ति या संस्था पर लगाया जाता है, व्यक्ति या संस्था पर उसे लगाया जाता है, तो जिस व्यक्ति या संस्था पर लगाया जाता है, सरकार के द्वारा जो टैक्स जब किसी व्यक्ति या संस्था पर लगाया जाता है और उसी व्यक्ति या संस्था द्वारा सरकार जो है टैक्स वसूलता है, उससे क्या बोलते हैं, डायरेक्ट टैक्स। जैसे अगर मैं बात करूं आयकर, आयकर जो है, आयकर इनकम टैक्स जिसे बोलते हैं, इनकम टैक्स, ठीक है, इनकम टैक्स। अब इनकम टैक्स जो है किसी व्यक्ति के, किसी व्यक्ति के, किसी व्यक्ति के शुद्ध वार्षिक, शुद्ध वार्षिक आय पर लगाया जाता है, शुद्ध वार्षिक आय पर लगाया जाता है, शुद्ध वार्षिक आय पर लगाया जाता है। ठीक है, ये शुद्ध वार्षिक आय पर लगाया जाता है। ठीक है, अब बात किया जाए इस प्रणाली में जमा करने वाला, अभी ध्यान समझिएगा, प्रत्यक्ष कर में क्या होता है, इसमें जो है इस प्रणाली में प्रत्यक्ष कर में, इस प्रणाली में जमा करने वाला, हमने क्या कहा, जो जमा करने वाला है, इस प्रणाली में जो जमा करने वाला है और उसका व्यय उठाने वाला व्यक्ति और उसका व्यय उठाने वाला व्यक्ति, उठाने वाला व्यक्ति, उठाने वाला व्यक्ति या संस्था, या संस्था, उठाने वाला व्यक्ति या संस्था जो है एक ही होते हैं, एक ही होते हैं, एक ही होते हैं। ध्यान समझे। अब एग्जाम्पल के रूप में अगर मैं बात करूं, आपकी जो इनकम है बेटा, तो ठीक है, एग्जाम्पल अगर मैं बात करूं, हमने कहा कि आयकर, आयकर किस पर लगाया जाएगा, इनकम टैक्स जो है किस पर लगाया जाएगा बेटा मेरे भाई, ध्यान समझिएगा, आपका कॉन्सेप्ट एकदम क्लियर हो जाएगा। हमने कहा कोई ए व्यक्ति है बेटा, ए व्यक्ति है, ए व्यक्ति की जो वार्षिक इनकम है, annual income, net annual income की मैं बात करूं तो nail net annual income, net annual income, इस व्यक्ति की जो नेल, नेट एनुअल इनकम है वह कितना है बेटा, वह मान लीजिए सात लाख रुपए है। जी हां, इस व्यक्ति की नेट एनुअल इनकम कितना है, सात लाख रुपया है। कितना है भाई, सात लाख रुपया है। और इस व्यक्ति पर, इसके इनकम पर सरकार के द्वारा क्या लगाया गया, टैक्स लगाया गया, टैक्स लगाया गया। तो इसके इनकम पर जो टैक्स लगाया गया, नेट एनुअल इनकम जो है, शुद्ध वार्षिक आय कितना है इस व्यक्ति का, सात लाख है। और इस व्यक्ति पर टैक्स लगाया गया कितने रुपए पर, सात। अब बताइए, अब किसके द्वारा वसूला जाएगा, व्यक्ति ए पर लगाया गया तो क्या किसी और से वसूल, इसी से वसूला जाएगा, क्योंकि इस सात लाख को एक्सपेंड करने का, खर्च करने का जो अधिकार है, जो व्यय करने का अधिकार है, व्यय का अधिकार वो किसके पास है? ए के पास है। अर्थात इस पैसे का जो उपभोग है, जो कंज्यूम किया जाएगा, जो कंज्यूम किया जाएगा, जो व्यय किया जाएगा, जो उपभोग किया जाएगा, इससे व्यय करने के बाद जो उपभोग किया जाएगा वो किस पर आ, किसका अधिकार है? ए का। इसीलिए हम बात करते हैं जिस व्यक्ति पर लगाया जाता है, अगर व्यय करने वाला वही व्यक्ति है, उपभोग करने वाला वही व्यक्ति है, तो उसी व्यक्ति से क्या होगा, वसूला भी जाएगा। याद रखिएगा। तो वह क्या होगा बेटा, डायरेक्ट टैक्स होगा। लेकिन जिस व्यक्ति पर लगाया जाता है, अगर उसके द्वारा उपभोग नहीं किया जा, जाएगा, अगर उसके द्वारा व्यय नहीं किया जाएगा, तो उस व्यक्ति से वसूला नहीं जाएगा। जिस व्यक्ति के द्वारा व्यय करने का अधिकार है, हमने कहा क्या, उपभोग किसके द्वारा, सात लाख रुपए जो है किसके द्वारा उपभोग किया जाएगा, ए के द्वारा किया जाएगा। इस पर पूरा का पूरा अधिकार किस पर है, ए का है। इसलिए इसी व्यक्ति पर लगाया जा रहा है और इसी व्यक्ति पर वसूला जाता है। यह होता है डायरेक्ट टैक्स। इनडायरेक्ट टैक्स देखा जाए। अब डायरेक्ट टैक्स की बात किया जाए तो डायरेक्ट टैक्स कितने प्रकार से लगाए जाते हैं, तो डायरेक्ट टैक्स की विधियां, तो प्रत्यक्ष कर लागू करने की विधियां, प्रत्यक्ष कर की, प्रत्यक्ष कर लागू करने की विधियां, या ऐसे भी लिख सकते हैं प्रत्यक्ष कर की विधियां। प्रत्यक्ष कर की तीन विधियां हैं। Method of direct tax, methods of direct tax, methods of direct tax. कितनी विधियां हैं? तीन विधियां हैं। अब तीन विधियों में अगर मैं बात करूं तो पहला विधि है प्रतिगामी विधि, प्रतिगामी विधि, प्रतिगामी कर प्रणाली, प्रतिगामी कर प्रणाली। दूसरा अगर हम आपसे बात करें तो दूसरा क्या है? दूसरा है आपका प्रगतिशील कर प्रणाली, प्रगतिशील कर प्रणाली। दूसरा है प्रगतिशील कर प्रणाली। और तीसरा है समानुपातिक या आनुपातिक कर प्रणाली, आनुपातिक कर प्रणाली, आनुपातिक कर प्रणाली, या इसी को अगर हम लोग और सरल भाषा में बोले तो समानुपातिक कर प्रणाली, और एक है आपका अवक्रमिक कर प्रणाली, अवक्रमिक कर प्रणाली, अवक्रमिक कर प्रणाली। तो यहां पर अगर देखा जाए, ठीक है, तो अगर बात किया जाए regressive, regressive taxation, regressive taxation, progressive taxation, progressive taxation, proportional taxation और डिग्रेसिव टैक्सेशन। क्लियर? ये तीन बातें हैं, ठीक है, ये तीन बातें हैं, ठीक है, कमेंट करके बताएं। चलिएगा, अब प्रतिगामी कर प्रणाली की अगर बात किया जाए, आय में वृद्धि के साथ, जब आय में वृद्धि होगी तो क्या होगा बेटा? आय में वृद्धि के साथ कर की दर में, कर की दर में साथ, आय में वृद्धि के साथ कर की दर में क्या आती है बेटा? कर की दर में कमी आती है, कर की दर में कमी। तो आय में वृद्धि के साथ कर की दर में क्या आती है? कमी आती है। तो प्रतिगामी कर प्रणाली में क्या है, आय बढ़ेगा तो टैक्स की दर में क्या आएगी? कमी आएगी। तो यहां पर देखा गया बेटा, ये अगर बात किया जाए, ये कर की दर है, ये आपकी कर की दर है, आय में वृद्धि है, आय में वृद्धि, तो यहां पर अगर मैं बात करूं तो आय में वृद्धि के साथ अगर देखेंगे, आय में वृद्धि के साथ कर की दर में क्या आ रहा है, कमी आ रहा है। ठीक है, तो अगर मैं बात करूं I four, I three, I two, I one, तो यहां पर अगर मैं बात करूं तो T four, T three, two two, T one, तो यहां पर देखा जा रहा है इनकम बढ़ रहा है तो कर की दर में क्या आ रही बेटा, कमी आ रही है। कर की दर में कमी आ रही है, कर की दर में कमी आ रही है। ये तो प्रतिगामी हो गया। प्रगतिशील में हम देखते हैं आय में वृद्धि के साथ, तो यहां पर आगे देखते हैं बेटा प्रगतिशील कर प्रणाली, प्रगतिशील कर प्रणाली, प्रगतिशील कर प्रणाली, प्रगतिशील कर प्रणाली में आय में वृद्धि के साथ, आय में वृद्धि के साथ कर की दर में वृद्धि, आय में वृद्धि के साथ कर की दर में क्या होता है बेटा, वृद्धि होता है। तो आय में वृद्धि के साथ कर की दर में वृद्धि होता है। अगर मैं बात करूं तो इसमें जो, जो अमीर वर्ग है, अमीर वर्ग और गरीब वर्ग पर क्या प्रभाव पड़ता है, अमीर वर्ग और गरीब वर्ग। तो जो अमीर वर्ग है तो जो अधिक पैसा कमाएगा अधिक कर चुकाना पड़ा, अर्थात इसमें जो है अमीर वर्ग को अधिक पैसा चुकाना पड़ता है, अधिक कर चुकाना पड़ता है, अधिक कर चुकाना प-, चुकाना पड़ता है, अर्थात इसको क्या होगा, हानि होगा, इसको क्या होगा, हानि होगा। और यहां पर गरीब वर्ग को जो है लाभ होगा, लाभ होगा। या अगर मैं ऐसे बात कर लूं, कम आय वाले अधिक आय वाले वर्ग पर क्या प्रभाव पड़ेगा, अधिक आय वाले वर्ग पर, अधिक आय वाले वर्ग पर, अधिक आय वाले वर्ग पर और कम आय वाले वर्ग पर, कम आय वाले वर्ग पर, अधिक आय वाले वर्ग पर और कम आय वाले वर्ग पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो अधिक आय वाले वर्ग को अधिक कर चुकाना पड़ेगा, अधिक कर चुकाना पड़ेगा। क्लियर है मेरे भाई? अधिक कर चुकाना पड़ेगा क्योंकि जिसकी इनकम जितना अधिक होगी उसको उतना अधिक ही कर चुकाना पड़ेगा। तो कम आय वाले वर्ग को कम कर चुकाना पड़ेगा। तो कम कर चुकाना पड़ेगा, जिससे लाभ क्या होगा? इससे लाभ अधिक होगा, प्रॉफिट इसको अधिक होगा, अधिक होगा। इससे प्रॉफिट क्या होगा? कम होगा, इससे लाभ कम होगा, लाभ कम होगा, लाभ कम होगा। अगर मैं बात करूं, इसमें कहा गया जो आय की दर है, आय की दर और यहां पर बात किया जाए कर की दर, कर की दर, तो अगर मैं बात करूं T one, T two, T three, T four, यहां पर I one, I two, I three और ये आई फोर है। ठीक, तो ये हो गया आपका प्रगतिशील कर प्रणाली। अब हम बात करते हैं समानुपातिक कर प्रणाली। समानुपातिक कर प्रणाली, समानुपातिक कर प्रणाली, ठीक है। इसमें आय में वृद्धि के साथ, आय में वृद्धि के साथ, आय में वृद्धि के साथ कर की दर स्थिर रहती है। कर की दर क्या रहती है बेटा? स्थिर रहती है। तो यहां पर बात किया जाए आय में चाहे जितना वृद्धि होगा तो यहां पर दर की, कर की दर क्या होता है बेटा? कांस्टेंट। इन यहां पर इनकम इंक्रीज कर रहा है, यहां पर जो हम बात किया जाए तो इनकम इंक्रीजेज हो रहा है, लेकिन हमारा जो टैक्स है वह टैक्स क्या है बेटा? कांस्टेंट है।
वह टैक्स क्या है, कांस्टेंट, स्थिर है। तो यहाँ पर जो है इनकम इंक्रीज कर रहा है लेकिन टैक्स क्या है मेरे भाई, कांस्टेंट है। तो यहाँ पर टैक्स जो है वह कांस्टेंट है, ठीक। तो यहाँ पर अगर जो फिगर बनेगा, बहुत लोग फिगर जो है गलत बना देते हैं। तो यहाँ पर हमने क्या कहा, कर की दर क्या है, कांस्टेंट। तो यहाँ पर कर की दर जो है, कर की दर क्या कर दिया गया बेटा, कांस्टेंट कर दिया गया। कर की दर ये कांस्टेंट कर दिया गया। तो चाहे जितना इनकम में वृद्धि हो, यहां पर आय की दर, आय में वृद्धि, आय में वृद्धि, तो यहां पर इनकम बढ़ रहा है। तो इधर से अगर जाएंगे तो ये I one हो गया, ये आई टू हो गया, ये I three हो गया, ये आई फोर हो गया, ये आई फाइव हो गया। तो यहां पर देखा जा रहा आय, आय में वृद्धि हो रहा है, आय में वृद्धि, जो आय की दर है, रेट ऑफ इनकम, वह बढ़ रहा है, लेकिन हमारे टैक्स में कोई परिवर्तन नहीं हो रहा, हमारे कर की दर में कोई परिवर्तन नहीं हो रहा है। जब कोई परिवर्तन नहीं हो रहा है तो उससे हम क्या बोलते हैं, उससे हम बोलते हैं समानुपातिक कर प्रणाली, समानुपातिक कर प्रणाली। क्लियर है बेटा? अब भारत में अगर मैं बात किया जाए, जो इंडिया में अपनाया गया भारत में, तो भारत में अगर बात किया जाए इन इंडिया, तो इन इंडिया अगर मैं बात करूं तो भारत में जो कर प्रणाली अपनाई गई, ठीक है, तो भारत में जो कर प्रणाली अपनाई गई उन पहलुओं पर मैं बात करूं तो भारत में अगर मैं बात करूं तो भारत में प्रगतिशील, प्रगतिशील करारोपण, करारोपण, progressive taxation, progressive taxation plus समानुपातिक करारोपण। यहां पर बात की जाए प्रोपोर्शनल टैक्सेशन। और आपने देखा प्रगतिशील में क्या होता है बेटा, प्रगतिशील में आय में वृद्धि के साथ, आय में वृद्धि के साथ आय में वृद्धि के साथ कर की दर में वृद्धि, कर की दर में वृद्धि। तो आय में वृद्धि के साथ कर की दर में वृद्धि। तो यहां समानुपातिक कर प्रणाली में करारोपण में देखेंगे, आय में वृद्धि के साथ, आय में वृद्धि के साथ कर की दर में, कर की दर स्थिर, कर की दर क्या हो बेटा, स्थिर। तो आय में यहां पर वृद्धि होता है लेकिन कर की दर क्या होता है, स्थिर होता है। तो भारत में इन दोनों का क्या अपनाया गया, मिश्रण रूप अपनाया गया, मिश्रण रूप, जिससे हम क्या बोलते हैं बेटा, अवक्रमिक कर प्रणाली। तो मिश्रित रूप अपनाया गया जिससे हम बोलते हैं अवक्रमिक कर प्रणाली, अवक्रमिक कर प्रणाली। जी हाँ, तो अवक्रमिक कर प्रणाली। तो अवक्रमिक कर प्रणाली में क्या होता है, तो पहले इनकम में वृद्धि के साथ कर की दर में वृद्धि होती है, पुनः आय में वृद्धि के साथ कर की दर क्या हो जाती है, स्थिर हो जाती है। कर की दर क्या हो जाती है, स्थिर हो जाती है। अब बात किया जाए न्यू टैक्सेशन स्लैब की, मैं बात किया जाए तो न्यू टैक्सेशन स्लैब की मैं बात करूं, टैक्सेशन स्लैब की मैं बात करूं, यहां पर अगर मैं बात करूं इनकम है, यहां पर जो है इनकम है, और यहां पर अगर बात किया जाए जो कर की दर है, तो यहां पर कर की दर है। तो अगर मैं आपसे बात करूं तो जो पहला है तो तीन लाख रुपए तक, तीन लाख रुपए तक अगर बात किया जाए तो भारत में छूट है तीन लाख रुपए तक। तो तीन लाख रुपए तक जो है क्या है बेटा, छूट है। यहां पर टैक्स की दर कितना है, शून्य है। ध्यान समझिएगा, यहां पर कितना है, शून्य रुपए है। ठीक है, तो यहां पर अगर मैं बात करूं तो शून्य है। तो यहां पर अगर बात किया जाए तो तीन लाख रुपए की अगर बात, तीन लाख तीन लाख एक रुपए से अगर मैं बात करूं, एक रुपए से लेकर छह लाख रुपए तक कितना बेटा, तो छह लाख रुपया तक अगर मैं बात करूं तो कितना है कर की दर? पांच प्रतिशत है। कितना कर की दर है? पांच प्रतिशत है। अब मैं बात करूं तो छह लाख रुप छह लाख एक रुपए से लेकर अगर मैं बात करूं तो अगर नौ लाख रुपए तक कितना है बेटा, तो नौ लाख रुपए तक कितना, तो नौ लाख रुपया तक कितना है आपका दस प्रतिशत कर की दर है। यहां पर अब हम बात करें तो देखेंगे नौ लाख एक रुपए से नौ लाख एक रुपए से बारह लाख रुपए की अगर मैं बात करूं, बारह लाख रुपए तक वह कितना है बेटा? पंद्रह प्रतिशत है। कितना है कर की दर? पंद्रह प्रतिशत है। आपको एकदम पूरा कॉन्सेप्ट बता दें। अब बारह लाख एक रुपए से लेकर बारह लाख एक रुपए से लेकर पंद्रह लाख रुपया तक, पंद्रह लाख रुपया तक जो है वह कितना है? बीस प्रतिशत है। तो बीस प्रतिशत है, ठीक है। तो कितना है? बीस प्रतिशत है, ठीक है। तो बीस प्रतिशत है और पंद्रह लाख रुपए से अधिक, तो पंद्रह लाख रुपए से अधिक, तो पंद्रह लाख रुपए से अधिक जो है कर की दर कितना है बेटा? पंद्रह लाख रुपए से अधिक कर की दर जो है वह तीस प्रतिशत रखा गया, तीस प्रतिशत रखा गया। अब यहां पर अगर मैं बात किया जाए, यहां पर अगर एक करोड़ रुपया भी हो, कर की इनकम कितना, एक करोड़ रुपया भी हो तो भी कितना ही देना पड़ेगा बेटा? तीस प्रतिशत देना पड़ेगा। तो कर कितना लगाया गया? तीस प्रतिशत लगाया गया। तो यहां पर देखेंगे, यहां से शुरुआती तौर पर यहां तक अगर आप देखेंगे वे भाई, तो यहां पर कर की दर में आय में वृद्धि के साथ, आय में वृद्धि के साथ, आय में वृद्धि के साथ कर की दर में, कर की दर में क्या हो रही है बेटा? वृद्धि है। तो आय में वृद्धि के साथ कर की दर में क्या हो रही है? वृद्धि हो रही है। तो आय बढ़ रहा, कर बढ़ रहा, लेकिन यहां पर देखा जा रहा आय में वृद्धि के साथ आय तो बढ़ रहा है लेकिन कर की दर क्या है? स्थिर। तो आय में वृद्धि के साथ, आय में वृद्धि के साथ, वृद्धि के साथ कर की दर क्या है बेटा? स्थिर है। तो कर की दर जो है वह क्या है? स्थिर है। तो कर की दर जो है वह स्थिर है, ठीक है। तो कर की दर स्थिर है तो भारत में कौन सा कर प्रणाली अपनाया गया है? अवक्रमिक कर प्रणाली अपनाया गया है, अवक्रमिक कर प्रणाली अपनाया गया है। क्लियर है? तो यहां पर अब देखेंगे हम लोग अपने प्रश्न पर आते हैं। बहुत बड़ा कॉन्सेप्ट हो गया बेटा, देखो एकदम ही डायरेक्ट टैक्स की अगर बात किया जाए तो अब आते हैं तो भारत में कर प्रणाली एक निश्चित अनुपात तक बढ़ता है, उसके पश्चात स्थिर हो जाता है। बिल्कुल सही बात है। इस प्रणाली को क्या बोलते हैं बेटा? अवक्रमिक कर प्रणाली। तो राइट उत्तर आपका क्या हो जाएगा? आपका राइट उत्तर आपका ए हो जाएगा। तो राइट चलिए भाई आगे बढ़ते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात किया जाए तो निम्नलिखित में से कौन सा कर प्रतिगामी प्रकृति का है? प्रतिगामी प्रकृति का है, प्रतिगामी प्रकृति, इसका नेचर कैसा बेटा? रिग्रेसिव, रिग्रेसिव नेचर का है बेटा, रिग्रेसिव नेचर का है। अगर मैं बात किया जाए तो रिग्रेसिव टैक्सेशन नेचर का है। तो नेचर आप रिग्रेसिव टैक्सेशन का है। क्लियर? अब बात किया जाए आय कर, संपत्ति कर, मूल्यवर्धित कर, निगम कर, जिससे हम बोलते हैं income tax, income tax, assets tax, तो वैल्यू एडेड टैक्स, वैट जिसे बोलते हैं, ये आपका है निगम कर, कारपोरेट टैक्स। चलेगा। अब हम बात करते हैं प्रकृति का है, ठीक है। अब प्रकृति का है बेटा, तो ये आपसे प्रश्न पूछा जा रहा है, ये आपसे प्रश्न पूछा जा रहा है।
ठीक है, अब पूछा जा रहा प्रतिगामी है। इनकम टैक्स अगर बात किया जाए, संपत्ति कर, निगम कर, ये हमारा क्या है बेटा, अवक्रमिक है। इसमें क्या भी हमने पीछे देखा है, तो ये हमारा, ये क्या है बेटा, अवक्रमिक, अवक्रमिक कर प्रणाली है, अवक्रमिक कर प्रणाली की प्रकृति है। लेकिन अगर मैं बात करूं, ठीक है, यहां पर जो वैट है, वैट जो है, ठीक है, तो यह किसी वस्तु के, यह किसी वस्तु, या किसी वस्तु या सेवाओं के क्रय विक्रय पर लगाया जाता है। और यह कैसे नेचर का है बेटा, यह प्रतिगामी नेचर का है, प्रतिगामी प्रकृति का है। अब इसी जो है वैट को 1 जुलाई 2017 में जीएसटी लागू हुआ, तो जीएसटी में 1 जुलाई 2017 में जीएसटी में समाहित कर दिया गया। किसमें समाहित कर दिया गया? जीएसटी में समाहित कर दिया गया, जीएसटी में समाहित कर दिया गया। जी हाँ, तो जीएसटी में क्या कर दिया गया मेरे भाई, इसको समाहित कर दिया गया। इसीलिए अगर बात किया जाए, देखो जो जीएसटी से बाहर रखे गए हैं, जो जीएसटी से बाहर रखे गए, जी हाँ, तो जो वस्तु जीएसटी से बाहर रखे गए हैं, जो वस्तु जीएसटी से बाहर रखे गए हैं, तो जीएसटी से बाहर जो गुड एंड सर्विस रखे गए हैं, तो गुड्स एंड सर्विस जो बाहर रखे गए हैं उन पर अगर मैं बात करूं तो उन पर जो है वैट लगाया जाता है। तो यहां पर वैट भी लगता है साथ में। उत्पादन शुल्क अगर बात मैं बात करूं तो उत्पादन शुल्क, उत्पादन शुल्क, तो वहां पर दो शुल्क, दो टैक्स लगाए जाते हैं। तो एक मैं बात करूं एक्साइज ड्यूटी, इस, स्काई एक्साइज ड्यूटी और दूसरा वैट लगाया जाता है। दो टैक्स लगाए जाते हैं जहां जीएसटी नहीं लागू है। एक तो किसी वस्तु एवं सेवाओं के प्रोडक्शन पर जो है एक्साइज ड्यूटी लगाया जाता है और दूसरा जो है वस्तु एवं सेवाओं के विक्रय पर, वस्तु एवं सेवाओं के विक्रय पर जो है वह वैट लगाया जाता है। पहले इसके स्थान पर जो है आगे बताया जाएगा जब चर्चा होगा, तो बिक्री कर, बिक्री कर। सेल टैक्स जो होता था, सेल्स टैक्स, पहले सेल टैक्स और सेल्स टैक्स के स्थान पर क्या आ गया बेटा? वैट आ गया। अब वैट के स्थान पर जो है और कस्टम एक्साइज ड्यूटी के स्थान पर क्या लगने लगा? जीएसटी लगने लगा। ठीक है, तो यहां पर अगर मैं बात करूं तो हमारा राइट उत्तर क्या हो जाएगा मेरे भाई? राइट उत्तर आपका सी हो जाएगा। तो आज की क्लास को मैं यहीं पर रोकता हूं। अगले क्लास में मैं जो है अगले प्रश्नों को, श्रृंखला को आगे बढ़ाते हैं। तब तक के लिए मैं धन्यवाद, अलविदा चाहता हूं। मिलते हैं कल एक नए जोश के साथ, नए उमंग के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद साथियों। कितना।